नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है target classes with harish sir में। इस वीडियो में हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आगामी CTET की परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी होंगे। और जो लोग भी हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को समय से मिल सके। देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, निम्नलिखित में से सर्वोत्तम कथन कौन सा है? यानी चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से बताना है कि सबसे अच्छा कथन कौन सा होगा। ए ऑप्शन दिया हुआ है, अध्यापन के लिए व्याख्यान विधि का प्रयोग करता है, सदैव प्रदर्शन के माध्यम से सीखता है, विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है और विद्यार्थियों को सदैव अनुशासन में रखता है। तो सबसे अच्छा कथन कौन सा होगा इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग? ये होगा सी ऑप्शन, विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है। यानी एक कुशल व आदर्श अध्यापक अपने विद्यार्थियों को सदैव सीखने के लिए प्रेरित करता है, उनके लिए अधिगम परिस्थितियों का निर्माण करता है तथा उनके अधिगम में आई त्रुटियों को पहचान कर उसमें सुधार करता है। यानी एक आदर्श अध्यापक का क्या गुण होता है? सदैव अपने विद्यार्थियों को सीखने के लिए प्रेरित करता है और जो उसमें परिस्थितियां होती हैं अधिगम को सीखने की परिस्थितियों का निर्माण करता है, और अगर कोई अधिगम में त्रुटि आ जाती है तो उसको पहचान कर उसमें क्या करता है? सुधार करता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, मधु गणित में कमजोर है, एक अच्छे अध्यापक की दृष्टि में उसके गणित में कमजोर होने का क्या कारण हो सकता है? प्रायः लड़कियां गणित में कमजोर होती हैं, उसके माता-पिता अनपढ़ हैं, उसकी अध्ययन में रुचि नहीं है, या गणित शिक्षण की विधि त्रुटिपूर्ण है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? यानी मधु गणित में कमजोर है, एक अच्छे अध्यापक की दृष्टि में उसके गणित में कमजोर होने का क्या कारण हो सकता है? प्रायः गणित में लड़कियां कमजोर होती हैं, ये कोई रीजन नहीं होता है, क्योंकि गर्ल्स भी पढ़ने में तेज होती हैं। आज के टाइम में बॉयज एंड गर्ल्स में कोई डिफरेंस नहीं है। उसके माता-पिता अनपढ़ हैं, इसका इफेक्ट नहीं पड़ता है। उसकी अध्ययन में रुचि नहीं है, इसका भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो राइट आंसर क्या हो? गणित शिक्षण की विधि त्रुटिपूर्ण है, यानी गणित के शिक्षण की जो विधि है उसको सुधारने या ठीक करने की जरूरत है, जिससे बच्चे को समझ में आए। मधु गणित में कमजोर है, इसका मतलब है कि वह अन्य विषय में ठीक है। अतः एक कुशल अध्यापक यह अनुमान लगाता है कि गणित शिक्षण की विधि ही त्रुटिपूर्ण होगी, इसलिए शिक्षण विधि में परिवर्तन करके मधु को गणित विषय में ठीक किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
शिक्षक को ज्ञान होना चाहिए किस चीज का? अध्यापन विषय का, बाल मनोविज्ञान का, शिक्षा संहिता का, या अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान दोनों का। तो शिक्षक को किसका ज्ञान होना चाहिए? अध्यापन विषय एवं बाल मनोविज्ञान दोनों का ज्ञान होना चाहिए। यानी एक कुशल शिक्षक को अपने विषय में पारंगत होने के साथ साथ बाल मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना आवश्यक है, ताकि वह बच्चों के व्यवहार, मानसिक स्थिति, योग्यता एवं क्षमता के अनुसार शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का संचालन कर सके। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिवानी द्वारा पूछे गए एक प्रश्न का उत्तर शिक्षक तत्काल नहीं दे सकता, तो शिक्षक की प्रतिक्रिया क्या होनी चाहिए? यानी कोई स्टूडेंट आपसे अगर क्वेश्चन पूछता है तो एक शिक्षक होने के नाते आपका क्या उस टाइम पे प्रतिक्रिया होगी, आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी ये बताना है। शिक्षक द्वारा शिवानी को चुप करा देना चाहिए, शिक्षक द्वारा शिवानी का ध्यान बटा देना चाहिए, शिक्षक को कहना चाहिए कि मैं नहीं जानता हूँ, या शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझा समझा कर देना, समझ कर देना चाहिए। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? यानी अगर कोई स्टूडेंट्स आपसे कोई प्रश्न पूछता है तो उसका उत्तर आप अगर तत्काल नहीं दे सकते हैं तो क्या करना चाहिए? शिक्षक द्वारा इस प्रश्न का सही उत्तर बाद में समझकर देना चाहिए। डी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका, यानी जो प्रेजेंट टाइम की शिक्षक शिक्षण व्यवस्था है उसमें अध्यापक की भूमिका कैसी होनी चाहिए? सीखने हेतु तो एक अच्छे सुलभकर्ता की, बच्चों को गणित विज्ञान और भाषा सिखाने की, बच्चों को मूल्य आधारित शिक्षा देने की, या बच्चों को की सभी कुछ पढ़ाने की। तो ये कैसा होना चाहिए? सीखने हेतु तो अच्छे सुलभ कर्ता की, यानी आधुनिक जो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया है उसमें शिक्षक की भूमिका सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता की होनी चाहिए। ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसी तरीके के क्वेश्चन आप लोग के PEDAGOGY में आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन, डाल्टन शिक्षण विधि का विकास किसने किया? Froebel, W H Kilpatrick, Miss Helen Parkhurst या डाल्टन। तो कल के क्वेश्चन में हमने बताया था कि डाल्टन शिक्षण विधि में डाल्टन ऑप्शन दिया होगा, लेकिन वो क्या होगा? रॉन्ग होगा। इसका प्रतिपादन किसने किया था? मिस हेलन पार्कहर्स्ट ने। Right answer option number C हो जाएगा। इसके कुछ डिटेल देख लेते हैं। डाल्टन शिक्षण विधि या डाल्टन प्रयोगशाला योजना का प्रयोग मिस हेलन पार्कहर्स्ट ने 1920 में किया। यानी इन्होंने इसका प्रयोग कब किया? 1920 में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के मैसाचुसेट्स राज्य के डाल्टन स्थित विद्यालयों में प्रारंभ की। यानी यह विधि कहाँ प्रारंभ हुई थी? अमेरिका के विद्यालय में प्रारंभ की गई थी। इस विधि के दो मुख्य सिद्धांत हैं। पहला सिद्धांत क्या है? विभिन्न विषयों के लिए निश्चित घंटों और समय सारणी के कठोर बंधनों को नष्ट करके बच्चों को स्वतंत्रता पूर्वक कार्य करने की सुविधा देना। और दूसरा पॉइंट क्या है? बालक की रुचि जिस विषय में अधिक हो उसे उस विषय को जितनी देर तक चाहे अध्ययन करने देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कक्षा कक्ष का वातावरण होना चाहिए शांत, शोरगुल, अनुशासन से पूर्ण या मित्रतापूर्ण। तो कक्षा कक्ष का वातावरण कैसा होना चाहिए? मित्रतापूर्ण होना चाहिए। यानी जो कोई कक्षा होती है तो उसका वातावरण मित्रतापूर्ण होना चाहिए। इसकी डिटेल देख लेते हैं। कक्षा कक्ष का वातावरण सहयोगात्मक एवं मित्रतापूर्ण होना चाहिए। सामाजिक अंतःप्रक्रिया सौहार्दपूर्ण होना चाहिए ताकि विद्यार्थी बिना किसी हिचकिचाहट के अपनी समस्याओं को शिक्षक के समक्ष प्रस्तुत कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। आपको लगता है कि आपकी कक्षा में कुछ बच्चे बहुत तेज गति से सीख रहे हैं और कुछ बच्चे बहुत धीमी गति से, तो इस परिस्थिति में आप एक टीचर होने के नाते क्या करेंगे? तेज गति से सीखने वाले बच्चों को आगे बढ़ने देंगे, धीमी गति से सीखने वाले बच्चों पर कोई ध्यान नहीं देंगे, इस बात पर कोई ध्यान नहीं देंगे, या तेज गति से सीखने वाले बच्चों की सहायता धीमी गति से सीखने वाले बच्चों को सिखाने हेतु लेंगे। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, तेज गति से सीखने वाले बच्चों की सहायता धीमी गति से सीखने वाले बच्चों के सिखाने हेतु लेंगे, क्योंकि जो तेज जो तेजी से बच्चे सीख जाते हैं वो जो धीमे बच्चे हैं उनको अगर बताएंगे तो उससे जो धीमे बच्चे हैं वो धीरे धीरे वो भी तेज गति से सीखने में समर्थ हो जाएंगे। यानी शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में अध्यापक शिक्षण की सारी गतिविधियां छात्रों के अनुरूप और उनके सहयोग से संचालित करता है। अतः वह तेज गति से सीखने वाले बच्चों की सहायता धीमी गति से सीखने वाले बच्चों को सिखाने के लिए ले सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की दृष्टि से एक अच्छा शिक्षक वह है जो कक्षा में बातचीत रोकने में सफल हो जाता है, बातें करने वाले को दंडित करता है, उदासीन है, या डी ऑप्शन दिया हुआ है जो सोचता है कि बातचीत को सीखने के संसाधन के रूप में उपयोग किया जा सकता है या उपयोग किया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की दृष्टि से एक अच्छा शिक्षक वह है जो सोचता है कि बातचीत को सीखने के संसाधन के रूप में उपयोग किया जा सकता है या उपयोग किया जाता है। डी ऑप्शन इसका राइट होगा। इसकी डिटेल देख लेते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की दृष्टि से एक अच्छा शिक्षक वह है जो अधिगम प्रक्रिया को बाधित करने वाले कारकों को भी प्रभावित करता है, यानी शिक्षण अधिगम के रूप में उपयोग कर सके। जैसे कक्षा में बातचीत को वह समस्या केंद्रित बनाकर शिक्षण संसाधन के रूप में प्रयोग कर सकता है। ये question D triple S P P R T में आया हुआ क्वेश्चन है। ये जितने भी क्वेश्चंस आप लोग को डेली दिए जाते हैं, ये C TET, D triple S B, K V S P R T, ये जो CTET के लेवल के जितने भी एग्जाम्स होते हैं इसी में आए हुए क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रयोजना विधि के प्रतिपादक कौन है? ये जो प्रयो-, प्रयोजना विधि है उसके प्रतिपादक कौन है? दुर्खिम, प्लेटो, किलपैट्रिक या सुकरात? तो प्रयोजना विधि के प्रतिपादक कौन है? ये हैं किलपैट्रिक। सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। प्रयोजना विधि के प्रतिपादक किलपैट्रिक माने जाते हैं। प्रयोजना विधि विद्यार्थियों के वास्तविक जीवन से संबंधित किसी समस्या का हल निकालने के लिए अच्छी तरह से चुना हुआ कार्य है, जिसे पूर्ण स्वाभाविक परिस्थितियों में सामाजिक वातावरण में ही पूर्ण किया जाता है। ये थी इसकी डिटेल। और आज के ये 10 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चंस थे। नए वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ में मिलेंगे और वन लाइनर क्वेश्चन की सीरीज जो चल रही थी उसमें आगे क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन उसमें है मांटेसरी मांटेसरी विधि के प्रतिपादक कौन है? तो ये हैं मैडम मारिया मांटेसरी। डैक्रोली विधि के प्रतिपादक हैं ओविड डैक्रोली। और नेक्स्ट दिया विनैटिका इकाई विधि के प्रतिपादक हैं कॉल्टन वॉशबर्न। ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक हैं एच ई आर्मस्ट्रांग। समाज मित विधि के प्रतिपादक हैं जे एल मोरेनो। योग निर्धारण विधि के प्रतिपादक हैं लिकर्ट। स्केलोग्राम विधि के प्रतिपादक हैं गटमैन। विभेद शाब्दिक विधि के प्रतिपादक हैं आसगुड। स्वतंत्र शब्द साहचर्य परीक्षण विधि के प्रतिपादक हैं Francis Galton. Stanford Binet scale परीक्षण के प्रतिपादक हैं टर्मन। पोर्टियस भूल भुलैया परीक्षण के प्रतिपादक हैं S D Porteus. Wechsler value बुद्धि परीक्षण के प्रतिपादक हैं डी वेस्लर। आर्मी अल्फा परीक्षण के प्रतिपादक हैं आर्थर एस ऑटिस। ये थे आज के कुछ क्वेश्चंस वन लाइनर, और नए वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ में मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।